आखिर कार बिग बॉस नाइन से रिमी से इनको एलिमिनेट कर दिया गया और घर से निकलते ही रिमी ने आजा दी की हवा में चैन की सास ली और प्रेस के सामने रिमी ने घुटने के बल बैट को 50 डेस बीबी नाइन में बिताने के बाद अपने फ्रीडम को एक्सप्रेस किया रिमी ने कहा कि मुश्किल से अब वो किसी अडवेंचरस रियाल्टी शो का हिस्सा शायद बनने की कोशिश करेंगी रिमी के कोल्ड और अनफेर बिहेविर के लिए सल्मान भाई कई बार उनकी इंसल्ट कर चुके हैं लेकिन इन सब का उन पर कोई फर्क नहीं पड़ा क्यूंकि उनका मानना है कि 13 अजनवियों के साथ घर में रहना ही सबसे बड़ा टास्क है और कहा कि भूके प्यासे रहकर टास्क करना एक टॉर्चर है जिसे वो कभी नहीं कर सकती है और अपनी कमफर्ट जोन तक ही वो टास्क कर सकती है रीमी ने बताया कि शो में मिलने वाली राशी ही उनके लिए इंपोर्टेंट था BB9 के लिए रीमी को कूल 2 करोड 35 लाक रुपे मिले हैं जो एक बहुत बड़ी रकम है वेल रीमी के जाने के बाद सबसे ज़्यादा प्रिंस और किश्वर को बुरा लगा टेलिविजन के मोर अपडेट्स के लिए देखते रहे हमारा चैनल